नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक शर्मा अपने इस YouTube channel PPC learning में आप सभी का स्वागत करता हूं। देखिए, हमने एक सीरीज स्टार्ट की है, उसकी दो वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं। पहली वीडियो उसमें है टॉपिक 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। फिर जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट वाली वीडियो है उसमें मैंने सिर्फ इतना ही नहीं बताया कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या-क्या था, वो तो आप किसी भी बुक में पढ़ लेंगे। उस वीडियो में मैंने पूरी तरह से उसको एक्सप्लेन किया है कि जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट था उसको लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी, और फिर अगर वो एक्ट ला भी दिया गया तो उसमें क्या-क्या कमियां रह गई। फिर उन कमियों को दूर करने के लिए 1781 में एक संशोधन अधिनियम आया, मतलब 1773 वाले रेगुलेटिंग एक्ट में कुछ संशोधन किए गए 1781 में। और फिर 1784 का जो पिट्स इंडिया एक्ट आया उसमें क्या-क्या बताया गया वो हम इस वीडियो में जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आया 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट, उसमें संशोधन किए गए 1781 में, और फिर उसके 3 साल बाद 1784 में पिट्स इंडिया एक्ट आया। इसमें देखिए आपको क्या-क्या पढ़ना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल आसान है। देखिए, अब तक हमने क्या पढ़ा था, हमने 1773 वाले रेगुलेटिंग एक्ट में देखा था कि एक संस्था बनाई गई थी, मतलब एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे जिसमें 24 सदस्य थे। वो उनका क्या काम था कि भारत में जो ईस्ट इंडिया कंपनी काम कर रही है उनकी गतिविधियों का जो सारा का सारा, मतलब उनके बारे में सारी की सारी रिपोर्ट करने का काम कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को सौंपा गया। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स रिपोर्ट देते थे, किसको रिपोर्ट देते थे, किसको बताते थे, ब्रिटिश संसद को। लेकिन 1784 का जो पिट्स इंडिया एक्ट आया इसमें कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को जो सारा का सारा काम सौंपा गया था, इसमें 24 सदस्य थे, इस काम को करने के लिए इस काम को बांट दिया गया। एक और नई संस्था board of control, board of control एक निकाय बनाया गया। बोर्ड ऑफ कंट्रोल में कितने सदस्य हैं? 6 सदस्य हैं। तो ये बात आपको याद रखनी है। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स में 24 मेंबर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल में 6 मेंबर। अब आप कहेंगे कि ये दो बनाए गए तो इनमें क्या-क्या बोला गया, इनको क्या-क्या काम दिया गया। अब तक कंपनी भारत में जो भी काम कर रही थी, देखिए कंपनी यहाँ पे क्या करने आई थी, व्यापार करने आई थी, तो जाहिर सी बात है व्यापारिक काम भी वो करेगी। और व्यापारिक काम के साथ साथ उसने बक्सर का युद्ध जीत लिया, प्लासी की लड़ाई जीत ली, और भी वो युद्ध करती रहती थी कभी मैसूर के साथ। तो फिर क्या होता है, वो राजनीतिक अधिकार भी उसको मिल गए। अब जैसे हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि बंगाल के जो दीवानी अधिकार थे, कर वसूलने के जो अधिकार थे, वो उसको मिल गए थे, तो उनको भी नियंत्रण करना था। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को बोला गया कि आप क्या कीजिए, अब से आपका काम सिर्फ कंपनी की व्यापारिक गतिविधियों के लिए है, कि जो व्यापार, जो उनका वाणिज्य का काम है उससे रिलेटेड आपको हम काम सौंपते हैं। किसको सौंपते हैं? कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को। और उसके अलावा जितने भी बाकी सारे काम बचे, बाकी क्या काम बचे, राजनीतिक मामले, ये यहां पे लिखा हुआ है मैंने, नागरिक मामले, सैन्य के मामले, राजस्व गतिविधियां, ये सारे के सारे काम, इनका अधीक्षण, इन पे नियंत्रण, ये सभी काम सौंप दिए गए जो नई निकाय बनाई गई बोर्ड ऑफ कंट्रोल, जिसमें छह मेंबर थे। तो अब तक आप समझ गए होंगे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाए गए और इनके बीच काम को बांट दिया गया। काम क्या था कि जो board of court of directors थे उनको तो काम दिया गया कि आप इनकी जो कंपनी है ईस्ट इंडिया कंपनी, इसकी जो व्यापारिक गतिविधियां हैं उनके बारे रिपोर्ट कीजिए, और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल था इसको काम दिया गया कि व्यापारिक गतिविधियों को छोड़ के बाकी जो भी राजनीतिक मामले हैं आपका नियंत्रण उनके ऊपर है। तो आप समझ गए होंगे बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को यहाँ पे बनाया गया और कंपनी के राजनीतिक और व्यापारिक कार्य को अलग अलग कर दिया गया। फिर भारत में कंपनी के अधीन क्षेत्र को पहली बार ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पहली बार कब कहा गया कि भारत में। अब देखिए, मान लीजिए मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं कि जैसे ये एरिया कंपनी का है, तो कहा गया कि ये जो कंपनी का एरिया है ना, इस पे एक तरह से ब्रिटिश आधिपत्य, मतलब क्या है, ब्रिटिश सरकार का अधिकार है। तो यहां पे डायरेक्ट बोल दिया कि कंपनी काम कर रही है लेकिन अधिकार किसका है, अधिकार है ब्रिटिश सरकार का, ये यहां पे बोल दिया गया पहली बार। फिर ब्रिटिश सरकार को भारत में कंपनी के कार्यों और इनके प्रशासन पर पूरा नियंत्रण प्रदान कर दिया गया। कैसे किया गया? बोर्ड ऑफ कंट्रोल के माध्यम से और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से। कि अब तक क्या था, अब तक आप देख रहे हैं सिर्फ कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थी, वही सारे के सारे काम करती थी, लेकिन अब बोर्ड ऑफ कंट्रोल भी बना दी गई जिसमें छह सदस्य थे। और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का क्या काम था कि वो राजनीतिक मामले थे, जितने भी सैन्य मामले थे, जितने भी ये राजस्व मामले थे, राजस्व गतिविधियां थी, उन सभी के रिलेटेड जो भी काम थे, जो भी अधीक्षण का काम था, नियंत्रण का काम था, वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल को सौंपा गया। तो इस निकाय के माध्यम से ब्रिटिश सरकार ने कंपनी के जो भी काम था उस पर पूरी तरह से अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। तो यहाँ पे हम एक तरह से बोल सकते हैं कि जो सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट आया ना, इससे जो भी कंपनी का क्षेत्र था, जिस क्षेत्र पे कंपनी शासन कर रही थी और वो अपने शासन को बढ़ाती ही जा रही थी, तो वो अपने शासन को बढ़ाती जा रही थी, तो कहा गया कि अब जो भी कंपनी का अधिकार क्षेत्र है वो एक तरह से ब्रिटिश सरकार का अधिकार क्षेत्र है। फिर सबसे इंपॉर्टेंट बात देखिए, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में हमने पढ़ा था कि जो बंगाल और मद्रास के गवर्नर थे उनको बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। अब आप एक बिल्कुल सिंपल सी बात समझिए कि कोई तीन पर्सन है, ए बी सी। ए मान लीजिए आप बंगाल का गवर्नर जनरल है, ये मद्रास और सी है बंबई का गवर्नर।
तो अब कहा गया कि ये जो बंगाल का गवर्नर जनरल है, ये बात कही गई थी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में कि इसका इन दोनों के ऊपर अधिकार क्षेत्र है। लेकिन अब आपने इसको अधिकार क्षेत्र तो दे दिया, लेकिन आपने इसको कोई पावर तो नहीं दी कि ये कैसे मनवाएगा कि मैं आपसे ऊपर हूं। अब मान लीजिए इन्होंने कोई काम किया, कोई नया कानून बनाया या कुछ भी काम किया, बंगाल के गवर्नर जनरल को वो सही नहीं लगा, तो वो उनको कह सकता था कि भाई आप इस काम को मत कीजिए। लेकिन यार जब वहां पे यही नहीं कहा कि आप उनको किस तरह से कहोगे, क्या पता है आपकी बात माने ना माने, ये कहेंगे आप किस अक्षय, किस अधिकार से हमें रोक रहे हो। तो यहाँ पे डायरेक्ट बोल दिया गया कि गवर्नर जनरल को वीटो का अधिकार दे दिया गया कि मद्रास और बंबई के जो गवर्नर काम करेंगे, अगर बंगाल के गवर्नर जनरल को सही नहीं लगे तो वो उनको वीटो कर देगा, मतलब वीटो का अधिकार दे दिया गया। फिर अब देखिए पिछली उसमें हमने पढ़ा था 1773 वाले में कि जो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में गवर्नर जनरल को, गवर्नर जनरल की जो काउंसिल होती थी उसमें 4 सदस्य होते थे, लेकिन यहाँ पे एक चेंज है, वो चेंज क्या है, अब 4 सदस्य नहीं, अब सिर्फ 3 सदस्य रखे गए, मतलब एक सदस्य कम कर दिया गया और इन 3 सदस्यों में से एक कमांडर इन चीफ होता था। फिर ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, देखिए हमने पढ़ा था कि जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आया था उसको लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि जो कंपनी थी ना उसकी जो आय थी वो घटती जा रही थी, लेकिन जो अफसर थे उनकी आय, उनकी इनकम, उनकी प्रॉपर्टीज बढ़ती जा रही थी। मतलब क्या था, सीधा वो घूसखोरी, रिश्वत खा रहे थे, उपहार ले रहे थे। तो 1773 में प्रयास किया गया कि उनको कहा गया कि आप ना रिश्वत नहीं ले सकते, ये तो डायरेक्ट बोला नहीं जाएगा, कौन बताएगा कि मैं रिश्वत लेता हूँ। ये उनको बोला गया कि आप उपहार नहीं ले सकते, अपना निजी व्यापार नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट काम किया गया कि अगर कंपनी का कोई अफसर आ रहा है, जैसे इंग्लैंड से कोई अफसर आ रहा है, यहाँ पे वो ज्वाइन होने आ रहा है, उसको कुछ भी अफसर बना दिया गया, तो कहा गया कि जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे 1 जनवरी को किसी ने ज्वाइन किया, तो कहा गया कि 2 महीने के अंदर अंदर उसकी प्रॉपर्टी की जांच की जाएगी। प्रॉपर्टी की जांच से क्या तात्पर्य है, देखिए ये तो रूल अब भी हर जगह वैलिड है कि जैसे अगर कोई सरपंच के इलेक्शन में, एमएलए के इलेक्शन में, एमपी के इलेक्शन में, किसी भी इलेक्शन में खड़ा होना होता है किसी को, तो वो अपनी प्रॉपर्टी बताता है कि मेरे पास इतनी प्रॉपर्टी है। क्यों बताता है कि बाद में अगर कभी मैच करके देखा जाए कि इसकी सैलरी कितनी थी और इसने इतनी प्रॉपर्टी कैसे बना ली। अब अगर किसी के पास मान लीजिए 1 करोड़ की प्रॉपर्टी है अब तक अपने काम किए हुए से, और वो बन गया सरपंच, और 5 साल बाद उसकी जांच हुई, उसके पास हो गई, मैं एग्जांपल के तौर पे कह रहा हूं, 5 करोड़ की प्रॉपर्टी। तो अगर अब तक आपके पास सिर्फ 1 करोड़ की प्रॉपर्टी थी तो क्या सिर्फ सरपंच सरपंच क्या ऐसे आप 5 करोड़ बना लोगे? नहीं ना। ये क्या है, सीधा डायरेक्ट रिश्वत है या कोई भी पैसा खाना घोटाला, ऐसी कोई चीज़ें हैं। तो यही यहाँ पे मैंने आपको समझाया कि यहाँ पे जो अफसर आ रहे थे ना, उनकी ज्वाइनिंग के बाद उनको बोला गया कि आप ज्वाइन कर लीजिए, लेकिन 2 महीने के अंदर अंदर आपको बताना होगा आपकी प्रॉपर्टी की जांच होगी कि आपके पास कितने रुपए की प्रॉपर्टी है, कि ताकि जब वो रिटायर होकर वापस जाएं देख लिया जाए कि इन्होंने कितना गफला किया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चेंज किए गए। मेन आपको याद रखना है कि एक तो जितना कंपनी का अधिकार क्षेत्र था उसको डायरेक्ट बोल दिया गया कि अब ये ब्रिटिश सरकार का अधिकार क्षेत्र है। उसके साथ साथ पहले सारा काम कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स करती थी, अब एक और निकाय बना दिया गया board of control. Board of control को राजनीतिक मामले सौंपे गए और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को सिर्फ और सिर्फ क्या सौंपे गए, व्यापारिक मामले। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट अगर आपसे पूछा जाए तो आप डिफाइन कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे साथ आने वाली वीडियोस में बने रहिए। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में।